नमस्कार, समसामिक विश्यों पर आपके पसंदीदा कारिक्रम विशेश में आपका स्वागत है मैं हूँ नविक्रम सिंग किसी भी देश की आर्थिक गतिविधियों के संचालन के लिए पैसे की जरूरत होती है क्योंकि वस्तूओं और सेवाओं उत्पादन से लेकर तमाम तरह की संस्थागत और आर्थिक क्रियाओं के लिए धन की जरूरत होती है लेकिन सोचिए अगर इस क्रिया कलापों के लिए धन उपलब्द ना हो तब क्या होगा ऐसी स्थिती, अर्थविवस्था और तमाम कामकाज ठब हो जाएंगे और ऐसी ही स्थिती दुनिया की सबसे मजबूत अर्थविवस्था वाले देशों में से एक अमेरिका में पैदा होई है जिसे बजट के अभाव में शटडाउन का सामना करना पड़ रहा है इस शटडाउन के चलते लाखों लोगों की नौकरियों पर तलवार लटकने लगी है जबकि लाखों लोगों को छुट्टी पर भेजा जा चुका है लोगों की जरूरतें से जुड़े कई विभागों को बंद करना पड़ा है हलाकि आपात कालीन सेवा, सेना और सामाजिक सुरक्षा इसके असर से अचुते हैं लेकिन इसके चलते आप जनता को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है अगर ये शटडाउन लंबे वक्त तक जारी रहता है तो इसका असर नकीवल अमेरिका बलकि पूरी दुनिया पर पड़ेगा आज विशेश में बात करेंगे शटडाउन समस्या से पैदा हुए ताजा हलात के बारे में साथ ही बताएंगे कि आखिर ये शटडाउन होता क्या है और इसके बाद किस तरह की चुनोतियों का सामना करना पड़ता है इसके अलावा जानेंगे शटडाउन के इतिहास के बारे में और दुनिया पर कितना असरदार है ये अमेरिकी उथल पथल तो आईए शुरू करते हैं आज का विशेश अमेरिका एक बार फिर आंशिक चटडाउन की चपेट में है 2018 में तीसरी बार हुआ है जब राश्टपती डॉनल्ड टरम की संगिय सरकार को चटडाउन का सामना करना पड़ा है बीते 40 साल में पहली बार है जब अमेरिका में एक साल में सरकार का काम तीन बार ठप पड़ा है अमेरिकी अर्थविवस्था पर खासा असर डाल रहे इस शटडाउन के जल खत्म होने की संभावना भी कम है राष्टपती डॉनल्ड टरम ने कहा है कि संगिय सरकार का आंशिक शटडाउन तब तक जारी रहेगा जब तक यूएस मेक्सिको सीमा पर दीवार बनने के लिए फंड उपलब्द कराने की उनकी मांग पूरी नहीं हो जाती अमेरिका की संगिय सरकार को एक बार फिर आंशिक शटडाउन की चुनोतियों का सामना करना पड़ रहा है डॉनल्ड टरम के राष्टपती बनने के बाद से ये तीसरा मौका है जब सरकार का काम काज आंशिक तोर पर ठप पड़ा है कई सरकारी विभाग और एजेंस यां राष्टपती डॉनल्ड टरम्प और कॉंग्रेस के बीच बजट को लेकर जारी कतिरोत के कारण हफते के अंद में बंद रहे शटडाउन की शुरुवात पिछले हफते शुकरवार को आधी राध से शुरू हुई थी आंशिक शटडाउन की नौबात इसलिए आई क्योंकि अमेर्की कॉंग्रेस की कारवाही शुकरवार को संखिया खर्च का बिलपास किये बगएर स्थगित हो गया राष्प्रती ट्रंप कह रहे हैं कि मैं अखेला बैठा हूं दफ्तर में और मैं जब तक बैठा रहूंगा यहां पर जब तक की हमको फंडिंग नहीं मिल जाती है मेक्सिको के साथ में वाल बनाने के लिए अब वो कहते हैं वाल कह दो, फैंस कह दो, कुछ भी कह दो कहता है लेकिन मैं यह इलीगल लोगों को यहां नहीं आने दूँगा और जो भी पैसे चाहिए इसके लिए पांच बिलियन डॉलर की बात चल रही है तो यह देनी होगी आन्शिक चट्डाउन के बीचे मुख्य वज़य है मेक्सिको अमेरिका सीमा पर बनने वाली दीवार अमेरिकी राष्ट्रपती डॉनल्ड ट्रम्प मेक्सिको अमेरिका सीमा पर दीवार बनाने के लिए पांच अरब अमेरिकी डॉलर की मांग कर रहे हैं लेकिन व्पक्षी डेमप्राटिक पार्टी के नेता इसका विरोध कर रहे हैं। सत्त धारी पार्टी रेबब्लिकन पार्टी और व्पक्षी दल डेमप्राटी के बीच इस दीवार को लेकर कतीरोध है। अमेर्की संसत कौंग्रेस के पृतिनिती सभाने, 20 दिसंबर को राश्रपती डॉनल्ड ट्रम्प की ओर से प्रस्तावित मेक्सिको की सीमा पर दीवार खड़ी करने की योजना के लिए पांच अरब डॉलर से अधिक राशी खर्च को मन्जूरी प्रदान की है विधयक के बक्षमी सदन में 217 मत पड़े जो सारे रिपब्लिकन पार्टी के सांसदों के थे जबकि विरूध में 184 मत जिनमें सिर्फ साथ मत रिपब्लिकन पार्टी के थे वहीं सीनेट ने उस दिन जो विधियक पारित किया उसमें मेक्सिको सीमा पर दीवार के लिए फंड की विवस्था नहीं है इसके बाद शुक्रवार को सीनेट में मेक्सिको दीवार के लिए फंड के साथ बजट पर वोटिंग होनी थी सीनेट में डेमोक्रेटिक पार्टी के सांसदों ने इसका विरोध किया सौ सदस्य सीनेट में रिपब्लिकन पार्टी के पास 51 सांसद है लेकिन अलप मत में होने के बावजूद विपक्षी दल डेमोक्रेटिक पार्टी ने दावा किया कि विधियक को रोकने के लिए उसके पास पर्याब्द मत है इसके बाद वेरोध की वज़े से ये बजट सीनेट में पास नहीं हुआ और शुक्रवार की आधी राथ से अमेरिका में आशिक शटडाउन के हालात पैदा हो गए केपिटल हिल में वाइट हाउस के अधिकारियों और अमेरिकी कॉंग्रेस के दोनों दरूं के नेताओं के बीच अन्तिम चन तक चली बादचीत में कोई सहमती नहीं बन पाई और शुक्रवार की आधिका में वाइट है वाइट है जो गए पाई आधिका में आधिकार जीजिए पर दिवार खड़ी करने की बजाएं फैंसिंग के पक्ष में हैं वहीं अमेरिकी राश्ट्रपती डॉनल्ट ट्रम्प दिवार बनाने के अपने फैसले पर अडे हैं पीछे हटने को तैयार नहीं है ट्रम्प ने पहले ही साफ कर दिया था कि इस दीवार के लिए फंड के विना वे बजट पर हस्ताक्षर नहीं करेंगे अमेरिका मेक्सिको सीमा पर प्रस्तावित दीवार का मुद्दा ट्रम्प का एक प्रमुक चुनावी बादा रहा है कहा था कि सरकार के बंद हुए विभाग तब तक ऐसे ही रहेंगे जब तक डेमोक्रेटिक सांसत अपराधी तत्वों को रोकने के लिए अमेरिका मेक्सिको सीमा पर दीवार लगाने की सहमती नहीं जता देते अंशिक सरकारी शट्डाउन के हालात तीन जनवरी तक रह सकते हैं कि उनको पैसा एक्स्टा देने के लिए तैयार नहीं है मेक्सिकोन वाल के लिए क्योंकि उनको लगता है कि जिस तरीके से हुमेनिटियरियन इशूज अराइज हुए है और अभी दो बच्चों की डेथ हो चुकी है कि उनको वापिस जाना पड़ा और वापिस उनका डेथ हो गया तो एक तरीके से पब्लिक के अंदर इस तरह की फीलिंग आ रही है तो इसलिए डेमोक्रेट से वो सोचते हैं कि शायद दो साल बाद जो चुड़ा होंगे अमेरिका में उसमें शायद उससे उनको फाइदा हो जाए अमेरिकी राश्रपती डोनल्ड ट्रम्प ने बजट समस्या के चलते अपना क्रिस्मस अफकाश भी रद्द कर दिया था इस से पहले आठ फरवरी तक संगी एजनसियों के कामकाश को आगे बढ़ाने के लिए एक खर्च बिल पारित हुआ था लेकिन इसमें तीवार निर्मान के लिए फंडिंग शामिल नहीं थी आमशिक शटडाउन की वज़े से अमेरिका के चार लाग केंडरी करमचारियों को घर बैठना पड़ा है जबकि जरूरी सेवाओं वाले खरीब चार लाग बीस जार करमचारियों को बिना वितन के ही काम करने को मजबूर होना पड़ रहा है अमेरिकी सरकार ने सितंबर 2019 तक महज सेना स्वास्त विभाग और मानो सेवा विभाग समेत तीन चौथाई विभागों के लिए सितंबर 2019 तक पूरा फंड जारी किया है जबकि शेश 25 फीजदी विभागों को बिना किसी फंड के ही छोड़ दिया गया है आस्ता कुल्टरिष्ट के साथ आकाश पोपली ब्यूरो रिपोर्ट राज्यसभा टीवी शटडाउन का सीधा सम्मंद अर्थविवस्था से है शटडाउन होने का मतलब है लाखों करमचारियों की नौकरी से छुटी और अनेक सरकारी कामकाज का ठप हो जाना इस दोरान सरकारी कामकाज बुरी तरह प्रभावित होता है शटडाउन की वज़ए से लाखो संग्य करमचारियों को नौकरी छोड़ कर घर बेट जाना पड़ता है जबकि लाखों करमचारियों को बिना वेतन के काम करना पड़ता है हलाकि शटडाउन के बावजूद भी आपातकालीन सेवाएं चालू रहती हैं ऐसे मैं आईए जानते हैं या खिर क्या है शटडाउन और क्या होगा इसका प्रभाव वित्तिय संकटू से गुजर रहे अमेरिका को आर्थिक मन्जूरी प्रदान करने वाले बिल को मन्जूरी ना मिलने से ट्रम सरकार की मुश्किलें भड़ गई हैं इस वज़े से अमेरिका में शटडाउन हो चुका है जिसकी वज़े से लाखो कर्मचारियों की नौक्रियों पर तलवार लटकने लगी है हाला कि इससे यूएस मिलिटरी और आपातकालीं सिवाओं पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा वे अपना काम करते रहेंगे दरसल सयक्ति राज्य अमेरिका में शटडाउन तब होता है जब कॉंग्रिस बज़ट से चुड़े विनियोग विधियक को पारित करने में विफल रहती है या फिर राष्टपती उस पर हस्ताक्षर करने से इंकार कर देते हैं विनियोग विधियक के जरिये सरकार के संचालन और एजन्सियों के लिए वित्त की विवस्था की जाती है इस मामले में अमेरिका में लागू एंटी डिफिशेंसी एक्ट के तहट देश में पैसो को लेकर दिक्कत होने पर संग्य कर्मचारियों को छुट्टी पर भेज दिया जाता है उस हालात में इसे शटडाउन कहा जाता है और जब सरकार शटडाउन की खोशना करती है, तब इस दौरान कर्मचारियों को काम पर आने के लिए मना कर दिया जाता है. उन्हें सेलरी भी नहीं दी जाती है. इस इस्थिती में सरकार को संग्ये बजट पास कराना होता है. ऐसे में सरकार संग्ये बजट लाती है, जिसे प्रतनेधी सभा और सिनेट दोनों सबनों से पारिक कराना जरूरी होता है. लिए प्रॉप्रियाशन जाता है. और घैर जरूरी दो समहों में बार दिया जाता है इसमें घैर जरूरी करमचारियों को थोड़े दिनों के लिए छुट्टी पर भीज दिया जाता है इन करमचारियों को उस दोरान काम से मुक्त कर शटडाउन समस्या खत्म होने तक उनकी सेलरी रोग दी जाती है वहीं जरूरी करमशारियों को ओफिस तो आना होता है, लेकिन उनकी भी सेलरी रोग दिया जाता है जब शटडाउन समस्या का समाधान हो जाता है तब उनकी सेलरी न सिर्फ फिर से शुरू होती है बलकि जितने दिनों तक बिना सेलरी लिएक काम किया गया था वो सेलरी भीज तरकार द्वारा उन्हें भुक्तान कर दिया जाता है जो भी जहाँ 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 नेशनल फंडिंग है जितने भी नॉन प्रायर्टी एरिया जहाँ सबसे पहले पैसा खतम होगा फिर जो प्रायर्टी वाले इरिया जैसे आर्मी हुई नेशनल सेक्यूरिटी सर्विसीज हुए रेपबिलिकन गार्ड्स हुए उन्हें भ इसने भी टॉलेट्स हैं, वाश्रूम्स हैं, वो सब बंद हैं, तो मतलब एक प्रकार से ये डिरेक्टली जो अमेरिका की जमता है, उसके जो फैसिलिटीज मिलनी चाहिए, कोई टेक्स तो वो पे कर रहे हैं, उन टेक्स पे करने के बावजूद उनको फैसिलिटीज नहीं मि इसके साथ ही सीमा सुरक्षा और अबरिजन के साथ ही परिवहन सुरक्षा प्रशासन भी खुला रहता है, इस स्थिती में नियाय विभाद खुला रहता है, लेकिन बंद के दौरान बंदूक परमिट जारी नहीं किये जाते हैं, डाक सिवा के पास अपनी अलग निधी होत है, लेकिन इसके साथ ही शटडाउन के दौरान कई महत्पोर विभाद बंद हो जाते हैं, जिनमें शिक्षा, उर्जा, वालेज, परियावरा और सन्रक्षर संस्था, खाद्य और और अशधी प्रशासन, स्वास्थ और मानव सेवा, आवास और शहरी विकास के साथ ही श्र है, विक्राद थेक्राद स्रक्रादे स्वाद, एन इस्ढल खंडि आपरान तरह, विक्राद तर्श्व्अन Postra के साथ, उर्जाओन के था। 거는 परत्राद What is called? प्रभाव और दबाव शट्डाउन के दौनान लाखो लोगों को बेरुजगारी का सामना करना पड़ता है और सबसे ज़्यादा प्रभाव और दबाव सत्ता में बैठी सरकार पर होता है शट्डाउन की वज़े से सरकार के प्रतिजनता में गुस्सा और अविश्वास पैदा होता है आस्था कुल्शेष्ट के जाद ब्यूरो रिपोर्ट राज्य सभाटी वी अमेरिका में हुए शट्डाउन के हसर से वहां के लोगों को तो परेशानियों का सामना करना पड़ ही रहा है लेकिन अगर ये शट्डाउन लंबा चला तो दुनिया की अन्य देश भी इसके प्रभाव से अच्छूते नहीं रह पाएंगे एक तरफ जहां इस शट्डाउन के चलते अमेरिका में लाखों करमचारी चुट्टी पर है वहीं अमेरिकी राश्ट्रपती आवास वाइट हाउस में भी करमचारीों की संख्या काफी कम हो गई है अमेरिकी राश्ट्रपती डॉनल्ड ट्रम्प के राश्ट्रपती बनने की पहली साल गिरह से पहले ही देश में शट्डाउन के साथ एक नया आर्थिक संकट उठ खड़ा हुआ है इस शट्डाउन के असर से राश्ट्रपती आवास वाइट हाउस भी अचूता नहीं है शट्डाउन के चलते लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है अगर ये शट्डाउन कुछ दिनों में खत्म हो जाता है तो इसका खास असर नहीं होगा लिकन अगर ये लंबा खिषता है तो इसका असर ना केवल अमेरिका बलकि पूरी दुनिया पर पड़ेगा इसके लंबा खिषने से किवल अमेर्की शियर बाजार ही प्रभावित नहीं होंगे बल्कि भारा समेथ दुनिया के अन्य बाजार भी प्रभावित होंगे if the shutdown is a month and which problem everybody will be able to roll over the cost if it's your dough teen month then it is a problem because your central government is a big source of revenue and contracts and so on but the dick unlike in India are this the US government is a very small portion of the economy the rest of the economy a private sector public sector enterprises in America very very few yes I will continue to so the private sector will run only those which depend on government contract but that's very small group of companies Bharat ke lihaan sa dekhen to shut down ke chalde Bharat ka niriyat prabhavit hooga kyunki bharat se sab se zaadha niriyat kiya jane wale daisho me se amerika ek hai jubki weshwik star per esse kacche tel ki khimat ka ruchhan aur rupay ka utar-chadhau bhi prabhavit ho sakta hai the big the state-owned enterprises the government ka companies Amtrak for example here runs the trains between America and New York and Washington they will run out of money because here cash reserves say once the reserves are finished then they need money from the government the ones which are profitable your profit then they don't have an issue mohi amerika mein seena ka kuch hafsa zaruri sewao mein aata hai lekin is ki wajah se amerikiki seena ke chauhano ki seeluri ruk jayegi is ke alawah amerika ki seena in dunia bhar mein tamam seenic addomber tainat hai shut down ki wajah se wahaan per unkei kharach par asar padega is ke saadhi shut down ke doran ghar shut down ke doran internal revenue service bhi bind rahe ki jis ki wajah se tax jaman nahi ho payenge kate yasar jaad hai to nahi padega ki ameerika ka apna gharilu masala hai lekin yeh ki ameerika ke saath me joh ordee shok ke rishthe bane evi hai us me thoda sa on ko yeh to chintah hooti hai ki ameerika apne commitment fulfill kar pata hai ni kar pata hai ki agar woh apne desh ke hohi halat nesudhar pah raha hai maha par abil julkar kaam nahi kar saktay hai toh aage kaisa woh ordee shok ke saath me kis tariqe se long term planning kar saktay hai halan ki ameerika me shutdown ka sar zaruri sewaon par nahi hooga national security operations or law enforcement agenziyaan kama karthi rahe ki aur inke kama kaach par asar nahi hooga ameerika me health sewae insurance par adharit hai or health sewaon par private sector ki pakar hai aise me health sewaon par bhi shutdown se khas park nahi padega isi tari se amerika me private sector hi bade pamane par banking sewae mohiya karathe hai aise me banking sewaon par bhi koji khas asar nahi hooga iska asar raja sarkar ki sewaon par bhi nahi hooga aakash popoli ke saath vaybhavraar shukla raja sabha tv ameerika ke itihas mein isse pehle bhi kai bar shutdown ki sthiti a chuki hai aayye naza ndalte hai ameerika me shutdown ke itihas par ameerika ki senghiya sarkar ko 2018 me tisri bar shutdown ke halat ka sámna karna pada hai ham kaya saktayi ki mوجudha sal me teremp prishasan ke liye ye tisra wakha hai jab sarkar ka kama kaj thup pada hai isse pehle farveri me kuchh ghanitong ke liye aur januari me tien dine ke liye sarkar ka kama kaj thup ho gaya tha bgete 40 vrshu me ye pehli bar hai jab ameerika me eek sarkar ka kama तीन बार ठप पड़ा है इस साल जन्वरी में अमेरिका में वित्य विधयक को सीनेट में मन्जूरी नहीं मिली इस से अक्टूबर 2013 के बाद करीब चार साल तीन महीने बाद अमेरिका में शटडाउन की स्थिती बन गई डिमोक्रेट सांसद अमेरिकी राष्टपती डोनल्ड टरम्प के इमिग्रेशन से जुड़ी नीतियों से नारास थे इस वज़े से डिमोक्रेट सांसदों ने वित्य विधयक के खिलाफ वोट किया 19 जनवरी 2018 को सरकार को खर्च की राषी उपलब्द कराने संबंधी विधयक पर सीनेट में जरूरी वोट नहीं मिल सके विधयक के पक्ष में 50 और विपक्ष में 49 वोट पड़े डेमोक्रेटिक पार्टी का कहिना था कि इमिग्रेशन के मुद्दे खासकर Deferred Action for Childhood Arrivals यानी D.A.C.A को फंडिंग के मुखे बजट में शामिल किया जाना चाहिए इसके साथ ही 20 जनवरी से 22 जनवरी तक 3 दिन के लिए सरकारी कामकाज ठप रहा अमेरिकी राष्टपती डोनल्ड टरम्प के कारकाल में दूसरे शटडाउन के हालात इस साल फरवरी में पैदा हुए एक महीने के भीतर अमेरिका में दूसरी बार शटडाउन की इस्तिती बन गई हाला कि ये चंद घंटों के लिए था अमेरिकी सीनेट से बजट पारित नहीं होने से अमेरिका में 8 फरवरी को फिर से शटडाउन की इस्तिती पैदा हो गई हाला कि अगली सुबह यानि 9 फरवरी को सीनेट ने इसे मंजूरी दे दी जिससे सरकारी शटडाउन के हालाज से बचा जा सका पहले भी ऐसा हो जगा है और पढ़ाने राश्टपतियों के समय में भी ऐसा रहा है कि जब भी जो है राश्टपती के बीच में और कॉंग्रिस के बीच में गतिरोध पैदा होता है तो उसका मतल़ यही बनता है कि पैसा मीटिंग होनी पाती है पैसा उतना पूरा मिलनी पाता है और उसकी वजह से राश्पती को फिर ये लास्ट रिजॉर्ट करना पड़ता है कि वह अपने बात से जुकेंगे नहीं जो कॉंग्रिस जो उनको लिए पैसा देने को तयार है वो उससे मानने वो तयार नहीं है वो जादे पैसा माँगेंगे इससे पहले बाराक उबामा के कारिकाल में 2013 में अमेरिका को 16 दिनों के लिए शटडाउन का सामना करना पड़ा था एक ऑक्टोबर 2013 को शुरू किये गए शटडाउन की वजह से करीब आठ लाग संगीय करमचारियों को घर पर बैठना पड़ा उस वक्त अमेरिकी संसत से बजट को मनजूरी नहीं मिली तदकालीन राश्टपती बाराक उबामा की डिमोक्रिटिक पार्टी और विपक्षी दल रिपब्लिकन पार्टी के बीच हेल्थ केर कानून को लेकर गटिरोध इस शटडाउन की वजह बनी थी हेल्थ केर कानून को उबामा केर भी कहा जाता है बराक उबामा इसे पास करवाने पर तुले थे जबकि उनकी विरोधी इसे खर्ची ला मानते थे और इसे इसके वर्तमान सुरूप में पास नहीं करने देना चाहते थे 16 अक्टूबर की देर शाम संसत के इस खानून को मन्जूरी मिली जिसके बाद तदकालीन राश्ट्रपती ने उस पर हस्ताक्षर किये तब जाकर 16 दिनों का शटडाउन खत्म हो सका अमेरिका के इतिहास में से पहले भी कई बार शटडाउन की स्थिती आ चुकी है 1995-96 में दो बार शटडाउन के हालाद बने 1995 में 14 नॉवंबर से 19 नॉवंबर के बीच 6 दिनों तक शटडाउन रहा था इसके बाद 16 दिसंबर 1995 से अमेरिका को एक बार फिर शटडाउन से जूजना पड़ा ये शटडाउन 6 जनवरी 1996 तक रहा यानि इस दोरान 21 दिनों तक सरकारी कामकाज ठप हो गया 1995 में 96 के शटडाउन के लिए उस वक्त के डेमोक्रेट, राष्टपती, विल क्लिंटन और विपक्षी दल, रिपब्लिकन पार्टी के बीच, मेडिकेर, सारजुनिक स्वास्थ, सुक्षा और पर्यावरण के लिए फंडिंग के मुद्दे पर गतिरोध जिम्मेदार था अमेर्की सरकार को 1981, 1984, 1986 और 1990 में भी शटडाउन का सामना करना पड़ा था 1990 में 6 अक्टूबर को शटडाउन के आहलात बने जो 8 अक्टूबर तक रहा 1986 में 17 अक्टूबर को एक दिन के लिए शटडाउन के स्थिती बन गई वहीं 1984 में 4 अक्टूबर को शटडाउन की वज़े से 5 लाख संगीय करमचारियों को घर बैटना पड़ा था इससे पहले 1981 में 23 नौंबर को एक दिन के लिए अमेरिका को शटडाउन का सामना करना पड़ा बजट पर गतिरोध की वज़े से 1 मई 1980 को पहली बार किसी संगीय एजनसी को एक दिन के लिए बंद करना पड़ा अमेरिकी संसत से फेडरल ट्रेड कमीशन के लिए बजट पारित नहीं हो सका जिस से इस एजनसी का कामकाज एक दिन के लिए ठप हो गया बीरो रिपोर्ट राज्यसभा टीवी पिशेश में आज इतना ही आप हमारा ये कारिक्रम राज्यसभा टीवी के यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं मुझे दीजिये अजाजत आप देखते रहिए राज्यसभा टीवी मुझे देखते रहिए राज्यसभा टीवी